राजस्थान का उच्च न्यायालय महत्वपूर्ण तथ्यों सहित राजस्थान के उच्च न्यायालय को हम इस वीडियो में कवर करेंगे और साथ ही भारत में उच्च न्यायालयों की स्थापना का विवरण, भारत के प्रमुख उच्च न्यायालय हैं कौन कौन से हैं और कौन कौन से उनके क्षेत्राधिकार हैं, इसका भी हम वर्णन इस वीडियो में करेंगे। और साथ ही राजस्थान उच्च न्यायालय का संपूर्ण विवरण महत्वपूर्ण तथ्यों सहित, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति, शपथ त्याग पत्र, उच्च न्यायालयों के गठन की प्रक्रिया, इन सभी को हम महत्वपूर्ण तथ्यों सहित इस वीडियो में कवर करेंगे। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को एंड तक जरूर देखें, क्योंकि हम इसमें राजस्थान के उच्च न्यायालय से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं उन सभी को कवर करेंगे। शुरू करते हैं आज का सेशन। स्थापना। ब्रिटिश संसद के सन 1861 के में एक अधिनियम आता है, भारत उच्च न्यायालय अधिनियम। कौन सा अधिनियम था? भारत उच्च न्यायालय अधिनियम 1861 के अधिनियम के तहत ब्रिटिश संसद का अधिनियम था 1861 में, उसके तहत भारत में उच्च न्यायालयों की स्थापना की गई। सर्वप्रथम बात करें तो भारत में एक साल बाद यानी अठारह सौ बासठ में तीन उच्च न्यायालय बनाए गए। कौन कौन से? कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास। ये तीन उच्च न्यायालय थे जो सर्वप्रथम भारत में बनाए गए थे 1861 के भारत उच्च न्यायालय अधिनियम के द्वारा। कब बनाए गए? सन अठारह सौ बासठ में। ये सबसे भारत के सबसे पुराने उच्च न्यायालय हैं। उसके बाद सन 1866 में इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना हुई। कब हुई थी इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना? सन 1866 में। अब बात करते हैं स्वतंत्रता के समय, यानी भारत जब स्वतंत्र हुआ उस समय भारत में उच्च न्यायालय की स्थिति। सन 1947 से पहले भारत में 11 प्रांत थे और 11 प्रांतों में 11 ही उच्च न्यायालय थे, यानी 11 उच्च न्यायालय थे स्वतंत्रता से पहले। वर्तमान में भारत में 25 उच्च न्यायालय हैं, इनकी संख्या है समय समय पर बढ़ाई जाती है। नवीनतम उच्च न्यायालय की बात करें तो तेलंगाना उच्च न्यायालय जो अभी बनाया गया है, जो लेटेस्ट उच्च न्यायालय है, यानी नवीनतम उच्च न्यायालय है तेलंगाना उच्च न्यायालय। वर्तमान में भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं? 25। आप करंट अफेयर्स के जो टॉपिक्स हैं करंट अफेयर से अपडेट रहें, क्योंकि भारत में यह संख्या बढ़ाई जाती रही है उच्च न्यायालयों की। वर्तमान में तेलंगाना उच्च न्यायालय नवीनतम उच्च न्यायालय है। उसके बाद बात करें तो भारत के किसी भी न्यायालय में बनने वाली प्रथम मुख्य न्याय, प्रथम महिला न्यायाधीश, सॉरी, प्रथम महिला न्यायाधीश थी लीला सेठ, जो हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय की थी। कौन थी? लीला सेठ, जो भारत में किसी भी न्यायालय में बनने वाली प्रथम महिला न्यायाधीश थी। अब बात करते हैं आर्टिकल 214, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है उच्च न्यायालयों के संबंध में। आर्टिकल 214 में वर्णन किया गया है कि प्रत्येक राज्य का एक उच्च न्यायालय होगा, यानी प्रत्येक राज्य का एक उच्च न्यायालय होगा, इसका वर्णन है आर्टिकल 214 में। लेकिन सातवां संविधान संशोधन आता है सन 1956।
उसमें एक अमेंडमेंट किया गया कि एक से अधिक राज्य, यानी एक से अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय हो सकता है। कब किया गया था? सातवां संविधान संशोधन सन 1956 में। ये संविधान में जोड़ा गया कि एक से अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय हो सकता है। अब देखते हैं कि हम कौन-कौन से राज्यों के लिए कौन-कौन से उच्च न्यायालय हैं। जैसे गुवाहाटी उच्च न्यायालय, गुवाहाटी उच्च न्यायालय में असम, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड, ये चार राज्य शामिल हैं, यानी चार राज्यों का क्षेत्राधिकार गुवाहाटी उच्च न्यायालय के पास है। उसके बाद देखें तो सन 2013 से पूर्व गुवाहाटी उच्च न्यायालय में मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा राज्य भी शामिल थे, लेकिन वर्ष 2013 में तीनों राज्यों में अलग से ही उच्च न्यायालयों की प्रत्येक राज्य में स्थापना कर दी गई। कौन-कौन से? त्रिपुरा में अलग, मणिपुर में भी और मिजोरम में भी, तीनों में भी अलग-अलग उच्च न्यायालयों की स्थापना की गई। तो ये अब गुवाहाटी उच्च न्यायालय में शामिल नहीं है। उसके बाद आता है कोलकाता उच्च न्यायालय। कोलकाता उच्च न्यायालय जिसकी स्थापना सन अठारह सौ बासठ में हुई थी, जिसके अंतर्गत अंडमान निकोबार व पश्चिम बंगाल, इन दोनों का साझा न्यायालय है कोलकाता उच्च न्यायालय। यानी कोलकाता उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में अंडमान निकोबार और पश्चिम बंगाल दोनों ही आते हैं। उसके बाद मुंबई उच्च न्यायालय, बॉम्बे उच्च न्यायालय, जिसमें महाराष्ट्र, गोवा, दादर नगर हवेलिया और दमन दीव, दमन दीव, दादर नगर हवेली, महाराष्ट्र और गोवा, इनका क्षेत्रीय अधिकार मुंबई उच्च न्यायालय के पास है। यानी मुंबई उच्च न्यायालय ही इनका लगता है, महाराष्ट्र, गोवा, दादर नगर हवेली और दमन दीव का। उसके बाद बात करें तो मद्रास उच्च न्यायालय, जिसमें तमिलनाडु और पांडिचेरी, ये दोनों का क्षेत्राधिकार मद्रास उच्च न्यायालय के पास है, यानी दोनों की सुनवाई मद्रास उच्च न्यायालय ही करेगा। केरल उच्च न्यायालय, केरल और लक्षद्वीप का साझा न्यायालय है केरल उच्च न्यायालय। चंडीगढ़ उच्च न्यायालय हरियाणा और पंजाब का साझा न्यायालय है। वैसे ही हाल ही में जम्मू कश्मीर को धारा 370 हटने के बाद लद्दाख और जम्मू कश्मीर का एक ही उच्च न्यायालय है, जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय, क्योंकि दोनों ही केंद्र शासित प्रदेश हैं। आर्टिकल 231, आर्टिकल 231 की बात करें के तहत संसद द्वारा एक से अधिक राज्यों का एक ही उच्च न्यायालय बनाया जा सकता है। आर्टिकल 231 में वर्णन किया गया है, जो सातवें संविधान संशोधन 1956 में जोड़ा गया था कि संसद द्वारा एक से अधिक राज्यों का एक ही उच्च न्यायालय बनाया जा सकता है आर्टिकल 231 के तहत।
अब बात करते हैं राजस्थान उच्च न्यायालय की। राजस्थान में उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? 29 अगस्त 1947 को राजस्थान में उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी जयपुर में। कहाँ हुई थी? जयपुर में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस अगस्त, सॉरी, उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। 19 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान में जयपुर में उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। 1956 में एक सत्यनारायण राव कमेटी की सिफारिश पर उच्च न्यायालय का स्थानांतरण जोधपुर जिले में कर दिया गया। वर्तमान में राजस्थान का उच्च न्यायालय जोधपुर में ही है, जो सत्यनारायण राव कमेटी की सिफारिश पर सन 1956 में स्थानांतरण किया गया था। लेकिन 1977 में जयपुर में एक पीठ की स्थापना कर दी, यानी उच्च न्यायालय की एक पीठ वर्तमान में जयपुर में भी है और लेकिन मुख्य पीठ जोधपुर में है राजस्थान उच्च न्यायालय की। एक पीठ का गठन किया गया था सन 1977 में जयपुर में। राजस्थान उच्च न्यायालय का प्रथम मुख्य न्यायाधीश था कमलकांत वर्मा। कौन थे? कमलकांत वर्मा जी थे राजस्थान उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश। न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में आर्टिकल 216, आर्टिकल 216 में न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में प्रावधान किए गए हैं। न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी, लेकिन भारत के मुख्य न्यायाधीश वे दो वरिष्ठ न्यायाधीशों की सलाह पर। किनकी सलाह लेगा भारत का राष्ट्रपति? भारत के मुख्य न्यायाधीश दो वरिष्ठ न्यायाधीशों की सलाह पर, और जो राज्य के संबंधित राज्यों के जो राज्यपाल हैं और संबंधित उच्च न्यायालय का जो मुख्य न्यायाधीश है उनकी भी, उनका भी परामर्श लिया जाएगा न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में। न्यायाधीशों को नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। न्यायाधीशों का कार्यकाल की बात करें तो बासठ वर्ष की आयु तक न्यायाधीशों का कार्यकाल होता है। न्यायाधीशों की मुख्य योग्यताएं, क्या योग्यताएं हैं? वो तो हमने पागल दिवालिया नहीं होना चाहिए, भारत का नागरिक होना चाहिए, ये सभी में है। लेकिन मुख्य है कि 10 वर्ष उच्च न्यायालय में वकील रहा हो या अधीनस्थ न्यायालयों में 10 वर्ष तक न्यायाधीश रहा हो तो उच्च न्यायालय का न्यायाधीश या मुख्य न्यायाधीश बनाया जा सकता है। यानी 10 वर्ष तक उच्च न्यायालय में वकील रहा हो या अधीनस्थ न्यायालयों में 10 वर्ष तक न्यायाधीश रहा हो, ये मुख्य योग्यता है न्यायाधीशों की उच्च न्यायालय के। हटाने की प्रक्रिया की बात करें तो जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के हटाने की प्रक्रिया थी वही उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के हटाने की प्रक्रिया है, यानी दोनों की समान है। जो विधानसभा है उसमें उसमें उसके द्वारा यानी पारित अधिनियम के द्वारा विधानसभा द्वारा दो तिहाई बहुमत से जो पारित है अधिनियम उसके द्वारा न्यायाधीशों को हटाया जा सकता है। तो इसकी पूर्ण प्रक्रिया हमने सर्वोच्च न्यायालय को जब पढ़ा था विगत क्लास में तो उसमें बताया था, वही सेम प्रक्रिया उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के लिए है।
आर्टिकल 215 उच्च न्यायालय द्वारा दिए गए जो आदेश हैं, उच्च न्यायालय द्वारा दिए गए आदेश अधीनस्थ न्यायालयों के लिए मार्ग प्रशस्त होंगे। यानी उच्च न्यायालय द्वारा जो दिए गए आदेश हैं अधीनस्थ न्यायालयों के लिए मार्ग प्रशस्त होंगे। एक अभिलेख न्यायालय के रूप में होगा उच्च न्यायालय अधीनस्थ न्यायालयों के लिए। इसका वर्णन आर्टिकल 215 में किया गया है। वहीं बात करते हैं आर्टिकल 226 के संबंध में। मूल अधिकारों का हनन होने पर उच्च न्यायालय द्वारा पांच प्रकार की रिटें जारी की जा सकती हैं। बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, उत्प्रेषण, अधिकार परीक्षा। ये प्रमुख प्रमुख रिट है जो मूल अधिकारों के हनन के संबंध में उच्च न्यायालय द्वारा पांच प्रकार की रिट जारी की जाती हैं, जबकि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा यानी Supreme court द्वारा आर्टिकल 32 के तहत पांच प्रकार की रिटें जारी की जाती हैं। ये था राजस्थान के उच्च न्यायालय से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों सहित वर्णन। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम लेके आते रहते हैं आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही।